हाय गाइस, तो क्या हाल है आपके? I hope कि आप अच्छे होंगे। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AD and Bc के बारे में। Bc यानी वो वाला Bc नहीं जो हम फ्रेंड को टेक्स्ट में लिखते हैं, वो Bc नहीं, हम हिस्ट्री के ऊपर बात कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बी यानी Bc और Ad की फुल फॉर्म जान लेते हैं। तो जो बी Bc की फुल फॉर्म है वो है बिफोर क्रिस्ट और Ad की फुल फॉर्म है एनो डोमिनी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो Bc और Ad में कंफ्यूज हो जाते हैं और कुछ की कुछ फुल फॉर्म निकालते हैं अपने पास से, जैसे कि Ad को कोई कुछ लोग ये बोलते हैं आफ्टर डेथ, जो कि ये वर्ड बिल्कुल ही यानी फुल फॉर्म जो है ये बिल्कुल ही गलत है। तो गाइस आइए अब हम जानते हैं इसके अंदर अंतर क्या है, ठीक है। अब Bc और Ad में अंतर जो है मैं आपको बताता हूँ। Bc बिफोर क्रिस्ट और Ad एनो डोमिनी। तो आपको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। जो ईसा थे, ईसाइयों के जो गॉड बोलते हैं ये ईसा जो थे, उनके जन्म से पहले उस समय को ईसा पूर्व यानी Bc बिफोर क्रिस्ट बोलते हैं। और ईसा के जन्म के बाद यानी जब वो धरती पर आ चुके थे उसके बाद का समय जो होता है वो ईस्वी होता है, जिसे हम Ad यानी एनो डोमिनी बोलते हैं। आप जब कभी किसी हिस्ट्री या फिर किसी एलिमेंट या आविष्कार वगैरह के बारे में पढ़ते होंगे तो आपने कभी देखा होगा सर्च में ये लिखा होता है जैसे कि तीन हज़ार Bc और Ad में नहीं लिखा होता है, क्योंकि गाइस Ad तो आपको पता है कि Ad इस टाइम जो समय चल रहा है वो Ad चल रहा है, और Bc तब था जब ईसा थे, ईसा से पहले का वक्त जो था वो Bc होता है। जैसे कि आप कभी चांदी का आविष्कार है, चांदी का आविष्कार काफ़ी साल से होया है, होता आ रहा है और इसका उपयोग भी, तो इसका कोई पता नहीं इसका आविष्कार किसने किया है और कैसा हुआ है, ये यानी ईसा से पहले से ही होता आ रहा है। तो इसको क्या बोलेंगे हम, समथिंग तीन हज़ार Bc, यानी ये ईसा से पहले से होता हुआ आ रहा है, ठीक है। और Ad में क्या होगा कि Ad जब दिखाया जाएगा तो उसमें आपको Ad शो नहीं किया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ सन दिखाया जाएगा। तो यानी ईस्वी, ईस्वी आपको मैंने पहले बताया ना, ईस्वी, जैसे कि हम Bc को बोलते हैं ईसा पूर्व और Ad को बोलते हैं ईस्वी, जो कि ईस्वी जो है वो ईसा के बाद का समय जो है वो ईस्वी कहलाता है, और ईसा से पहले का जो था वो ईसा पूर्व कहलाता है।
और कहीं पर कहीं आर्टिकल आप पढ़ते होंगे तो किसी किसी में बी सी ई दिखाया जाता है, जिसका मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा, ठीक है। और किसी किसी में Ad को सी ई भी दर्शाया जाता है, जिसे भी हम कॉमन एरा बोल सकते हैं। आई होप कि अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अगर आपका कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में भी मालूम कर सकते हैं। और गाइज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि गाइज़ इस पर हर तरह की मैं नॉलेज लाता रहता हूँ। तो ठीक है गाइज़, आज की इस वीडियो में बस इतना ही था। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।